Hello friends, welcome to my channel. Friends, अरबी के पत्ते के पकौड़े तो आप तो कई तरीके से खाए होंगे, लेकिन आज इस तरीके से अरबी के पत्ते के नई तरीके से जो हमने पकौड़े बनाए हैं, जैसे कि इसे लोग बेसन और उड़द की दाल से बनाते हैं, तो आप एक बार इस तरीके से आप बनाइए और देखिए आप बार-बार इस पकौड़े को बनाना चाहेंगे। तो चलिए आज हम आपको ये रेसिपी बताते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। यकीनन हम कह रहे हैं कि बिना झंझट के आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो चलिए आज इस नए तरीके से हम अरबी के पत्तों के पकौड़े बनाते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसा कि हमने कहा है कि हमारा हमारे चैनल पर जो है कि घर में पड़े हुए सामानों से ही आपका ये रेसिपी बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, हम अरबी के पत्तों को ले लेते हैं और इसे धो करके अच्छी तरीके से, अब ये बीच की जो नस है ना, इसको हम या तो आप सीजर से कट कर लीजिए, या देखिए चाकू तो हर घर में रहता है, इससे आप ऐसे कट करके बीच का जो आपका ये नस है ना, इसको आप निकाल लीजिए। जो मुलायम नस है उसको नहीं निकालना है, जो ज़्यादा कड़ा हो चुका है उसे आप निकाल लीजिए। तो इस तरीके से हम सारे अरबी के पत्तों की जो है नस को निकाल लेते हैं। तो देखिए, हमने सारे नस ऐसे हमने निकाल लिए हैं। यहाँ ये मुलायम था तो हमने इसका नहीं निकाला है। तो इस तरीके से सारे पत्ते हम देखिए कर लिए हैं। अब इसको हम बीच से ऐसे कट कर देंगे। आपको जिस भी शेप में कट करना हो कट कर सकते हैं, कोई ऑप्शनली है, कोई ज़रूरी नहीं कि जैसे हम कट कर रहे हैं वैसे ही आप कट करें। तो इस तरीके से आप पूरे अरबी के पत्तों को कट कर लीजिए। इसके बाद देखिए हम इसे एक बाउल में डालेंगे पत्तों को। अब हम क्या करेंगे कि एक प्याज लेंगे और पूरे प्याज को हम पतला पतला कट करेंगे। पहले हम स्लाइस में कट करेंगे, इसके बाद जो है उसे हम छोटे छोटे पीसों में ऐसे देखिए कट कर देंगे। इस तरीके से हमने एक प्याज जो है कट कर लिया है। अब इसको हम ऐसे कट करने के बाद इसे हम बाउल में डाल देंगे। अब हम एक आलू को लेंगे और इसे भी उसमें ग्रेट करके डालेंगे। यकीनन मानिए इस तरीके से आपने अरबी के पत्ते जो अभी तक बनाए नहीं होंगे। देखिए, हमने आधा इंच का टुकड़ा अदरक लिया, उसे ग्रेट किया। अब देखिए चार पांच लहसुन की कलियां, हरी मिर्च हमने डाला है और देखिए धनिया के पत्ते को हमने डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे अमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसमें नींबू भी ऐड कर सकते हैं, हमने केवल अमचूर का पाउडर ऐड किया है। देखिए हींग को हमने वन पिंच लिया है। अब इसमें हम हल्दी पाउडर वन फोर्थ चम्मच डालेंगे।
अब इसमें देखिए गरम मसाला हम डालते हैं, काश्मीरी मिर्च को डालेंगे और ये अजवाइन हम डाल देते हैं कि गैस वगैरह के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है पेट के लिए, और स्वादानुसार नमक। तो पहले मसाले को हम सारे ये कटे हुए प्याज और अरबी के पत्ते और आलू में ऐसे मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम बेसन, चना का बेसन जो है ना, आधी कटोरी उसको हम ऐड करेंगे। देखिए हमने जो है घर के बर्तनों से ही इसका माप रखा हुआ है, तो हमने आधी कटोरी ये बेसन के, चना के बेसन हमने डाले हुए हैं। पहले इसे थोड़ा सा ऐसे मिलाने के बाद हम इसमें पानी को ऐड करेंगे। तो देखिए हमने मिला लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे, कहीं ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि अरबी अरबी के पत्ते जो हैं जब नमक इसके साथ मिलता है तो थोड़ा पानी ये छोड़ता है। तो देखिए हम अच्छी तरीके से इसे मिला लिए हैं। अब इसे ढक करके रख देते हैं। अब देखिए हमने ये सभी के घरों में छोटे-छोटे जो है कटोरियाँ मिल जाएंगी। और इसको हम अब क्या करेंगे, कोई भी ऑयल लगा करके ग्रीस कर लेंगे। हमने यहाँ पर सरसों का तेल लगाया हुआ है और देखिए तीनों कटोरियों में लगा लिया। अब हम ये सफ़ेद तिल जो है पहले कटोरियों में डाल देंगे। आप ऑप्शनली है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम जो हमने बैटर बनाया था ना, इस सारी कटोरियों में डाल देंगे। देखिए इस तरीके से। और इसे अच्छा सा शेप देने के बाद इसके ऊपर सफ़ेद तिल हम फिर डाल देंगे। अब देखिए इसे डालने के बाद गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक स्टैंड डालेंगे और एक गिलास इसमें हम पानी को ऐड करेंगे। और देखिए गैस हम ऑन कर देंगे। हाई फ्लेम पर पहले हम इस पानी को पकाएंगे और एक प्लेट इसमें रखेंगे। उसमें हम अब जो हमने देखिए इसको अब रख देंगे कटोरियों को, और रखने के बाद इसे हम ढक करके तकरीबन 10 मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। 10 मिनट के बाद देखिए अब इसे हम चेक कर लेते हैं। किसी चाकू या टूथपिक से आप जो है चेक कर सकते हैं। देखिए हमने चाकू से चेक किया है, अभी ये अच्छी तरीके से नहीं हुआ है। 1-2 मिनट और इसे पकाएंगे ढक करके। इसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए आधा घंटा के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड देखिए आधा घंटा हो चुका है। अब देखिए इसे हम खोल लेंगे और एक प्लेट में इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए इसे हम अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में देखिए निकालेंगे। कितने आसानी से देखिए ये निकल गया, ज़रा सा भी ये कोई झंझट नहीं है। आप बहुत अच्छे से आसानी तरीके से देखिए बना लेंगे। बहुत ही अच्छे शेप में देखिए बन करके ये तैयार हो चुका है। अब ये देखिए कितने राउंड शेप में बहुत ही प्यारा है। अब इसे देखिए बीच के भाग से आप चाहें तो इसे कट करके पतला भी कर सकते हैं। तो हम इस तरीके से हम पतला कर लेते हैं। दो भागों में हम इसे कट करेंगे।
तो इस तरीके से देखिए हमने ये राउंड शेप में है, पूरे अच्छी तरीके से दो भागों में कट कर लिया है। तो इस तरीके से आप चाहें तो कट कर सकते हैं। अब इसको हम फ्राई करेंगे। अब ऑयल हमने गरम करने के लिए रख दिया है, सरसों के तेल में हम इसे फ्राई कर रहे हैं। तो इसको देखिए हमने अभी एक ही पीस डाल के आपको पहले दिखा दे रहे हैं कि अच्छी तरीके से दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन, क्योंकि ये को ये तो अंदर से पका हुआ है, तो इसे आप अच्छी तरीके से दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन पका लीजिए, क्योंकि अच्छा से कुरकुरा सा ये रेसिपी बन करके तैयार हो जाएगा। इसकी पकौड़ियाँ देखिए अच्छी तरीके से हमने दोनों साइड से अच्छी तरीके से सेक लेने हैं। तो देखिए हमारा ये इस तरीके से सेक करके आप सारे जो है पकौड़े निकाल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप चाहें तो दो तीन आप डाल सकते हैं। तो ये हमने ये सारे एक एक करके फ्राई कर लेने हैं। और इसे फ्राई करने बहुत ही आसान तरीके से देखिए बन गया। इसमें न रोल करने का झंझट है और यकीन मानिए आप इसका टेस्ट खाने के बाद भूल नहीं पाएंगे। हफ्ते में दो से चार बार बनाना चाहेंगे। तो देखिए इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी और यमी है। फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.